पढ़ानकोट के सिविल अस्पताल के बाहर से पिछले महीने 27 तरीको सुरेश कुमार निवासी गाउं जुम्बर का मोटर साइकल चोड़ी हो गया था जिसकी शिकायत उनकी और से थाना डिविज नमबर एक में दर्च करवा दी गई थी प्रतु इतने दिन बीच जाने के बाद भी पुलिस की और से कोई कारवाई नहीं की जाने की जलते पेडित व्यक्ति के परिवार में रोश है उन्होंने थाना डिविज नमबर एक के पुलिस की आगे मांग की है उन्होंने कहा है कि उनकी शिकायट पर फुलिस वारा कोई भी कारवाई नहीं की गई है क्योंकि वे मद्य परिवार वर्क से हैं और उनका सारा कारोबार मोटर साइकल पर नेरबर है इसलिए उनको इंसाफ दिलवाया जाए परिवार वालों ने मांग की है कि इनकी शिकायद पर जल से जल कारवाई की जाए और इनसा आप दिलवाया जाए की अपैया दर्जिवया एंदे और नंबर देता में राव ना सकते हैं तुर्ण कि यह इस इत्रण देल्टा से पाई नूव्ट दो गया जैने निदरी मोचिय दिठी उसे मचसारे अगा लें पीसे जाना बाव एक नगजाए नहीं जाना झाल भूमसे गांगा